खंडवा रोड, रोड स्थित संत आशाराम बाबू के आश्रम के संचालक मुकेश पटेल पर मनोरमा सोलंकी और नूतन ने कई गंभीर आरोप लगाए। बता दें कि पीड़िता ने आश्रम के संचालक पर अवैध वसूली का आरोप लगाया। साथ ही बताया कि संचालक ने उन्हें जान से मारने की धमकी दी। इस संबंध में पीड़िता ने पुलिस को जानकारी देते हुए साधना न्यूज से खास बातचीत की।
नमस्कार, आप देख रहे हैं साधना न्यूज madhyapradesh और मैं हूं आपके साथ मेघा जैन। आज मेरे साथ आप दो महिलाओं को देख रहे हैं, काफी वृद्ध हैं, संत आशाराम बापू के आश्रम से जुड़ी हुई है, बापू की सेवा करना चाहती है, उनके पद चिन्हों पर चलना चाहती है, उनके साथ कार्य करना चाहती है। मेरी मौजूदगी इस वक्त indore में है। चूंकि इन महिलाओं से जब मैं बात कर रही थी तो इनका कहना था कि किस तरीके से संचालक करता हमारे साथ अभद्र गालियां देता है, गंदी गंदी बातें करता है, अपशब्द बोलता है। इस तरीके की बातें हमको कहीं ना कहीं मेंटली हरेसमेंट का भी काम कर रही है। तो आइए सीधे इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि आखिर मुख्य कारण क्या रहे, क्यों इन्हें पुलिस की शरण लेना पड़ी। तो आइए सीधे बात करते हैं। आप पुलिस तक पहुंची थी और आप ये आरोप लगा रही थी कि वो आपको गालियां देते हैं, उन्होंने पैसों की डिमांड आपसे करी है, कारण बताइए।
कारण यही है कि मुकेश संचालक जो है पटेल, वो कह रहे हैं कि आप मतलब जो हम कहेंगे वही आप करोगे, और वो हमको मतलब कहीं जाने नहीं दे रहे हैं और पैसे की डिमांड कर रहे हैं कि पैसे आप हमको दोगे और जो मैं कहूँगा वो आप करो, नहीं आपको हम जान से मार डालेंगे।
बहुत गंभीर आरोप है।
इसीलिए हम पुलिस में गए हैं और हमने अपने बचाव के लिए अपने हमने आवेदन दिया है और हमको सुरक्षा प्रदान की जाए।
कितने साल से माताजी आप उस आश्रम में जाती हैं?
हम जा रहे हैं निन्यानवे से जा रही मैं। निन्यानवे में मेरे पति खत्म हुए हैं, उस तभी से मैं जुड़ी हूँ संत श्री आसाराम बापू जी से, और तभी से जा रही हूँ। सभी कोई जानते हैं कि वहाँ मैं सेवा भी करती हूँ और ये सेवा मेरी अब सब छिन गई है और सब जगह मुझे बदनाम किया गया है, सब ग्रुपों से हटा दिया गया है।
क्या मुकेश से आपने कभी बात करने की कोशिश करी?
पहले मतलब हुई है बात। अभी हम पूनम को जब गए हैं चौबीस तारीख को, उसी दिन उसने गाली गलौज मतलब बहुत कुछ उसने किया है और कई लोगों को वो थाने भी लेके गया है। उसके उसमें फिर और उसके साथ बारह चौदह लोग थे और हम दो बहनें ही थे, मनोरमा सोलंकी और मेरा नाम नूतन सिंह है।
मनोरमा जी, हरिओम।
हाँ जी, हरिओम।
ऐसा क्या हुआ कि मुकेश को इस तरीके की अभद्र गालियां आपको बकनी पड़ी, वो इस तरीके की बातें कर रहा था? क्योंकि आपकी उम्र से ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि आप काफी वृद्ध महिला हैं जो आशाराम बापू की सेवा के लिए उस आश्रम में जाती हैं।
जी।
जी, मैं मनोरमा सोलंकी हूँ और मेरी उम्र है सतहत्तर साल, सेवेंटी सेवन। और मैं आज से नहीं जुड़ी हुई हूँ, मैं तीस साल से बापूजी से जुड़ी और मेरा पूरा परिवार जुड़ा हुआ है, बच्चा बच्चा। और आज एक बच्चा मेरा जोधपुर में, मेरा पोता, वहाँ बापू की सुरक्षा में तैनात है, मतलब है वहाँ हाजिर। मगर और जो मैं सेवा करती हूँ, आज इतने साल सेवा करती हूँ, मैं तन मन धन से सेवा करती हूँ। हम हर पूनम को भी जाते हैं, गुरुवार को भी जाते हैं, रविवार को भी जाते हैं। उस दिन पूर्णिमा थी और वो बड़ी पूर्णिमा थी। हम अपना जो हमेशा जाते हैं जप करने के लिए, अपना जो साधना बढ़ाने के लिए जाते हैं, उसी दिन भी ऐसे ही गए थे। हम अपना परिक्रमा वगैरह करके आए और हम बैठे थे। हमारी माता जी को हमारी कुछ बातचीत करनी थी, मैं इनका इंतजार कर रही थी, इसलिए वहाँ बैठी थी। तो कुछ बहनें हमारे पास में आई, वो हमसे कुछ पूछताछ करने लगी, तो हम सब साधारण मतलब उनका परिचय ले रहे थे और हम साधारण बात कर रहे थे। इसमें मुकेश पटेल जो हमारे संचालक है आश्रम के, वो आए और बड़ी जोर से लंबे हाथ जोड़कर हमसे कहने लगे, माता जी तुम ये क्या कर रही हो, क्यों यहाँ लोगों को भ्रमित करती हो, किसने बुलाया तुमको यहाँ पे, तुम कैसे आ गए आश्रम के अंदर? ऐसे अभद्रता से मतलब हम मैंने कहा भाई तो आप क्या बोल रहे हो, क्यों नहीं आएंगे, हम आश्रम किसका है? भाई तुम आश्रम आश्रम से निकल जाओ, बोले यहाँ से, तुमको आश्रम में रहने का कोई अधिकार नहीं। उनका क्यों भैया क्यों नहीं है? इतने में तो इन्होंने कहा कि भैया तुम कैसे बोल रहे हो, तो हमको माँ और बहन की गालियां, मतलब इतने अभद्रता से व्यवहार किया, इतनी माँ बहन की गालियां देने लगे। मुझे गुस्सा आया तो मैंने भी थोड़ा सा, मैंने कहा कि चप्पल उतारी सिर्फ, उसने भी चप्पल उतार ली, मैंने मारी नहीं उसको। यदि मैंने उसको मार दिया तो वो मतलब मुझे मार देता, मतलब वो इतना मतलब वो जहर उगल रहा था हमारे लिए। तो हम हम तो दंग रह गए कि एक संचालक है, बापू का शिष्य है, समर्पित है, वो व्यक्ति इस तरह की अभद्रता से व्यवहार किस तरह से कर सकता है। हम तो बड़े वो हो गए, मतलब मैंने
कितने साल से सेवा कर रही हैं?
भाई हम हम तो तीस साल से जुड़े बापूजी से, बीस साल से मैं यहाँ सेवा कर रही हूँ और बापूजी की ग्यारह साल हो गए गए को। मैं सारी जगह जाती हूँ, जहाँ भी बापूजी का प्रोग्राम होता है, अहमदाबाद सब शिविर अटेंड करती हूँ, अपने ये जोधपुर जाती हूँ, अपने ये सूरत जाती हूँ, और यहाँ यहाँ भी मतलब जितने भी आश्रम में जो कोई प्रोग्राम होते हैं बापूजी के, मैं सारे अटेंड करती हूँ।
पुलिस को सूचना दिया?
हाँ जी, हमने जब हमारे साथ में इस तरह का अभद्र व्यवहार होगा तो हमें अपनी सुरक्षा तो करनी पड़ेगी, क्योंकि हमें बहुत खतरा है इन लोगों से। मैंने कभी इतना उग्र रूप नहीं देखा था उस व्यक्ति का, जो पहली बार देखा था हमें बहुत खतरा है और ये हमारे ऊपर कुछ कहीं भी हमला कर सकते हैं। इसलिए हमने आश्रम भी जाना बंद कर दिया है कि क्योंकि उनके जो है साथी वहाँ ज़्यादातर लोग उनके पक्ष में है, मतलब उन, उनके साथ रहते हैं ना, और हम हम तो दोनों बहनें अकेली थी। हम गई थाने गई और हमने अपना पक्ष रखा।
तो आप उन महिलाओं से क्या बात कर रही थी तो उन्हें ऐसा लगा कि आप भड़काने का कार्य कर रही हैं?
जी, एक एक हमारी हमारे परिचित, हमारी हमारे मतलब ये समझिए कि हमारे समाज के भी है और हमारे रिश्तेदार भी हैं, चिंटू देवड़ा करके, उनकी पत्नी आई थी। उन्होंने पत्नी को हमने उसको पहली बार देखा तो हम उससे परिचय कर रहे थे। उसने हमको आकर के धोख दी और कहा, आंटी जी हरिओम। हमने कहा हरिओम बेटा, बाकी आप आंटी जी मत बोलो, क्योंकि जैसे अपनी आंटी जी की भाषा नहीं तो इसलिए हम सबको ये प्रचार करते हैं भाई अपनी जो है अपनी भाषा इसको अपनाओ। तो उससे तो उन्होंने कहा फिर क्या बोलूँ, मैंने कहा कुछ बोलो, दादी जी बोल दो, मैंने कहा बहुत अच्छा दादी जी बोल दो। बस तो मैंने कहा कि आप कहाँ से हो, क्योंकि मैंने उसका परिचय नहीं लिया। मैंने कहा आप कहाँ से हो, तो बोले कि मैं महू से। मैंने कहा महू की जब महू जैसे डूंगर गाँव तेली खेड़ा बहुत ऐसे आते हैं और हमारे समाज के सब लोग रहते हैं वहाँ। तो बोले मैं तेली खेड़ा से हूँ। इतने में उसके पति वो जो चिंटू देवड़ा है वो बाथरूम से आ रहे थे, तो उन्होंने इशारा करके बताया, बोले इनके यहाँ से। मैंने कहा अच्छा आप चिंटू भाई की पत्नी हो? बोले हाँ। तो बोले अरे मैंने कहा दो ये देखो, मैंने कहा किसी बात हो गई कि अपना मतलब इंसान हो गया जिसको कहते हैं अपनी नाक नीचे ही अंधेरा, मतलब अपना व्यक्ति होकर के हम पहचान नहीं रहे हैं, कितनी दुर्भाग्य की बात है। हम बस इस तरह से बात कर रहे थे दोनों। और वो किसी ने उनको कहा कि बोले ये माता जी लोगों को भड़, भड़, वो भड़का रही है, मतलब भाई हम क्यों भड़काएंगे और भड़काने का कारण क्या, और अपने लोगों को किस किस विषय में भड़काएंगे, भड़काने का कोई कारण होगा?
तो अभी आप आश्रम में नहीं जाती?
नहीं जी, नहीं जा रहे। हमें कैसे जाएंगे, हमें खतरा है ना। जब वो इतना कर सकता है तो हमारे ऊपर कभी भी हम तो जाएंगे तो किसी से भी हमारा हम, हम हमला करवा सकता है ना। और कुछ बहनों को भी उसने अपने पक्ष में कर रखा है।
अब आप चाहती क्या?
हम ये चाहते हैं कि हम आश्रम उनका नहीं है, गुरुजी का है, हम आश्रम जाने चाहते हैं। इसी डर के कारण हम कल नहीं गए, कल गुरुवार था। हर गुरुवार को जाती हूँ, तो कल शनिवार है, झाड़ू लगाने में शनिवार को जाती हूँ। परंतु उस व्यक्ति का मेरे को अब इतना डर है, वह कहाँ क्या करवा दे, किसको जोड़ ले, ये मुझे खुद को पता नहीं है। हाँ, आश्रम में एक रवि नाम का लड़का था, वो ऋषि प्रसाद में थे। उनके ऊपर मुकेश ने चोरी का इल्जाम लगाया था, पैसा फेंक दिया था और वो ये गाड़ी बुला लिए थे और कई लोगों को इकट्ठा कर लेता है। और इसके बाद में ये यही इसका मतलब एक हो रहा है कि किसको कैसे फंसाना है, ये उसको बहुत अच्छे से तरीका मालूम है मुकेश को।
तो क्या आप पर भी आरोप है?
हमारे ऊपर भी आरोप यही लगा रहा है कि अगर जो मैं कहूँगा वो करोगे, नहीं फिर मैं वही काम करूँगा जो मैं रवि के साथ किया हूँ।
हाँ जी, हमसे कहते हैं कि आप लोग मतलब साधकों से पैसा इकट्ठा कर रहे हो और आप, आप मतलब आपको चोरी के इल्जाम में आपको अंदर करवा देंगे। जब आपको पता चलेगा, जब आप शिकंजे में उनके फंसोगे और आपको जब जूते पड़ेंगे, ये वो हमको कहते हैं। हाँ, एक इतनी वृद्ध महिला को मतलब ये थाने मतलब जेल में बंद करवाएंगे और पुलिस के हमको डंडे पड़वाएंगे, ये इनकी मतलब जो उनकी भावना।